दोस्तों, अगर आपने YouTube पर अच्छे तरीके से दिल लगा करके मेहनत करके अपने YouTube channel को ग्रो कर लिया ना, तो आगे आने वाली सात पुश्तों को आप बदल सकते हो, आप अपने लाइफस्टाइल को बदल सकते हो, आपकी गरीबी दूर हो जाएगी, आप गरीब से अमीर बन जाओगे। आप अपने बस YouTube channel को अच्छे तरीके से ग्रो कर लो, जैसा मैं कहता हूं उस हिसाब से काम करो, आपके YouTube channel को मैं चुटकियों में ग्रो करवा दूंगा। आप देखोगे कि आपका YouTube channel grow होने लगेगा। और अभी आप देख सकते हो कि इंडियन गवर्नमेंट, मोदी जी भी YouTube को कितना सपोर्ट कर रहे हैं, यूट्यूबर्स को कितना सपोर्ट कर रहे हैं, प्रोत्साहन कर रहे हैं कि YouTube पर आप काम करो, अच्छे तरीके से मेहनत करके आगे बढ़ो, ताकि भारत देश की जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट दूर हो। तो दिल ला करके मेहनत करो और जैसा मैं बताता हूं उसी हिसाब से आप काम करो। तो आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं दोस्तों, देखो आप लोग अपना चैनल बना लेते हो, लेकिन चैनल बनाने के बाद चैनल का कीवर्ड आप लोग नहीं लिखते हो। आप अपने चैनल का कीवर्ड आपको लिखने ही नहीं आता है। और 99% जितने भी नए YouTuber हैं, 99% नहीं 100% जो YouTuber हैं उनको ये नहीं पता है कि चैनल का कीवर्ड कैसे लिखा जाता है। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि चैनल का कीवर्ड कैसे लिखा जाता है। देखो एक चैनल है, यहाँ पर इस चैनल को मैंने ओपन किया हुआ है। अब इस चैनल का कीवर्ड देखो गलत तरीके से लिखा गया है, जिसकी वजह से चैनल आगे नहीं बढ़ पा रहा है। और आप लोग भी अपने चैनल पर बहुत दिन से मेहनत कर रहे हो और वीडियोज डाल रहे हो, नतीजा ये होता है कि आपका जब चैनल का सेटिंग ही गड़बड़ है तो भैया वीडियो कितना भी डालो नहीं चलेगा। अब एक बात मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बताता हूं, ये जो शरीर है, इस शरीर का मेन अंग क्या है? मेन मेन अंग पेट है, हृदय है। अगर मान लीजिए आपका पेट ही सही नहीं है और इसके बाद आप खूब मस्त तरीके से खाना खा रहे हो, आपका पेट गड़बड़ एकदम से, कुछ भी खा रहे हो आपको पट्टी हो जा रहा है, ठीक है, आप कुछ भी खा रहे हो आपका पेट से बाहर निकल जा रहा है, तो आप कितना भी भयंकर अच्छे तरीके से, कितना भी महंगा, कितना भी डिलीशियस फूड, कितना भी पौष्टिक आहार खा लो, आपके शरीर में लगने वाला नहीं है। उसी तरह से अगर आपके चैनल की सेटिंग नहीं सही है दोस्तों, तो आप कितनी भी अच्छी वीडियो बना लो वो चलने वाली नहीं है। तो आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि अपने चैनल का कीवर्ड कैसे लिखा जाता है। वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, लाइक करने के लिए कहना पड़ेगा और सब्सक्राइब करने के लिए कहना पड़ेगा, उसको तो आपको करना ही करना है। Active Rahul की वीडियो यार एकदम से बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो होती है, मैं रिसर्च करके बहुत अच्छे तरीके से बनाता हूँ। एक नया YouTuber अगर मेरी वीडियो को समझ करके देखेगा ना, उसको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। इसीलिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस तो जरूर ही करना। चलिए इस वीडियो को आगे बढ़ाते हैं और मैं आपको बताता हूं कि कीवर्ड लिखा कैसे जाता है अपने चैनल का। ध्यान से देखना, खुश मन होकर के देखना, क्योंकि खुशी खुशी सीखोगे तो बहुत अच्छे से सीखने में मिलेगा, ठीक है, एकदम मुस्कुराते हुए सीखो। तो देखिए ये मैंने चैनल ओपन किया हुआ है, इस पर व्यूज़ बहुत कम आ रहे हैं। अभी जब से मैंने वीडियो बनाया हुआ है, इन्होंने कुछ मैंने बताया हुआ, देखो इनके वीडियो का ग्राफ थोड़ा सा अच्छा बढ़ने लगा, व्यूज आने लगे। तो कीवर्ड आपको लिखना कैसे, सबसे पहले आपको क्रोम ओपन करना है, ठीक है। क्रोम ओपन करने के बाद में आपको अपना वाई टी स्टूडियो इसमें लॉगिन करना है। वाई टी स्टूडियो इसमें कैसे खोलोगे, काफ़ी सारे नए YouTuber को ये नहीं पता है कि क्रोम में वाई टी स्टूडियो ओपन कैसे किया जाता है। तो अभी देखो यहाँ पर मैंने क्रोम में वाई टी स्टूडियो ओपन किया है। तो सबसे पहले इसमें क्या करूँगा, इसको मैं यहाँ पर कट कर दूंगा। कट करने के बाद में यहाँ पर मैं न्यू टैब ओपन करता हूँ। अब न्यू टैब ओपन करने के बाद अब मैं आपको क्रोम में वाई टी स्टूडियो ओपन करके दिखाता हूँ। तो देखिए यहाँ पर, यहाँ पर मैंने लिखा स्टूडियो dot YouTube dot com, ठीक है। इस तरह से लिखने के बाद यहाँ पर मैंने एंटर किया तो देखिए यहाँ पर इस तरह से आएगा और यहाँ पर लिखना है रिटर्न टू वाईटी स्टूडियो। आने के बाद यहाँ पर देखिए आपके सामने इस तरह से डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। इस तरह से चैनल का डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। चैनल का डैशबोर्ड ओपन होने के बाद में अब आपको सेटिंग करना है। काफ़ी सारे लोग सेटिंग नहीं करते हैं और सेटिंग बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। आप एक कोई बाइक लो, उसकी अगर आप नट बोल्ट सेटिंग नहीं अच्छे तरीके से करोगे तो बाइक अच्छे तरीके से चलेगी नहीं, जिसको बोलते हैं सर्विसिंग। तो उसी तरह से चैनल की भी सर्विसिंग समय समय पे की जानी चाहिए, तब आपका चैनल जो है वो चलेगा, अच्छे तरीके से चलेगा। समय समय पर अप टू डेट रहना चाहिए। यूट्यूब देखो अपने आप को अप टू डेट करते रहता है, तो अपने चैनल को अप टू डेट नहीं करोगे, करना पड़ेगा। तो उसके लिए क्या करना है, यहाँ पर ध्यान से देखिए, नीचे थोड़ा सा इसको मैं जूम करता हूँ, नीचे आप देखोगे तो आपको एक सेटिंग का एक आइकन मिलेगा। इस सेटिंग वाले आइकन पे आपको क्लिक कर देना है। ध्यान से समझना, बड़े अच्छे तरीके से प्यार से समझाऊंगा, समझ में आ जाएगा। अब यहाँ पर देखोगे कि सेटिंग यहाँ पर दिया गया है। अब आखिर ये सेटिंग दी गई है चैनल की, तो इसका कुछ तो मतलब होगा भैया। अब इसको आप करते नहीं हो, Video Upload करते रहते हो और इसके बाद सोचते हो कि हमारे चैनल पर व्यूज काहे नहीं आ रहा। अरे सेटिंग नहीं किए रहोगे तो व्यूज कहाँ से आएगा। तो सेटिंग में आओ। अब इसके बाद यहाँ पर देखो जनरल लिखा गया है। जनरल में सिर्फ आपको एक सेटिंग मिलेगा और ये काम तब आता है जब आपका चैनल मोनेटाइज हो जाता है, जब पैसे आने लगते हैं तब। यहाँ से आप डॉलर में पैसे ले सकते हो, इंडियन करेंसी में ले सकते हो, जैसी आपकी कंट्री होगी वहाँ पे आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद यहाँ पर नीचे देखो चैनल का एक ऑप्शन है। अब चैनल के ऑप्शन में सेटिंग क्या है, ध्यान से देखो, इस पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देखिए, थोड़ा सा जूम आउट करता हूं मैं, यहाँ पर देखिए एक ऑप्शन है बेसिक इन्फो, एक है एडवांस फीचर और एक है फीचर एलिजिबिलिटी। तीनों मैं एक एक करके समझाऊंगा, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो सेटिंग है वो मैं आपको बता रहा हूं। तो यहाँ पर देखो बेसिक इन्फो में आप देखना आपके चैनल पर कहीं ये गलती तो आपने नहीं किया है। बेसिक इन्फो में सबसे पहला है, यहाँ पर आपको कंट्री सेलेक्ट करना है। कंट्री बहुत सारे हैं, आप जब नया चैनल बनाते हो तो उसमें कंट्री कोई भी सेलेक्ट अपने आप हो जाता है, ठीक है, डिफॉल्ट। तो आपको यहाँ पर कंट्री सेलेक्ट करना है इंडिया, ठीक है। इसके बाद में अब यहाँ पर ये जो कीवर्ड है, यहाँ पर कीवर्ड को आपको कैसे लिखना है, ये गलत तरीके से कीवर्ड लिखा गया है। अभी जैसे कोई वीडियो सर्च करते हो, वॉच टाइम कैसे बढ़ाएं, Active Rahul सर्च करते हो तो कीवर्ड ही है ना, ये active Rahul एक कीवर्ड है और उसको फेसबुक पर, उसको यूट्यूब पर आप डालते हो तो मेरे चैनल की सारी वीडियोज आ जाती हैं, किसी और की क्यों नहीं आती हैं, और क्यों नहीं आती हैं, फलाना ढिमकाना वाली वीडियो क्यों नहीं आती, मेरी क्यों आती, क्योंकि मेरे चैनल का कीवर्ड मैंने अपने चैनल के सेटिंग में डाल के रखा हुआ है, कीवर्ड में डाल के रखा हुआ है, तब मेरा चैनल जो है सबसे नंबर टॉप पर रैंक करता है। तो आपको अगर अपनी वीडियो को टॉप रैंक पर कराना है, अगर आपको अपनी वीडियो को सर्च रैंक पे कराना है, अगर आपको अपने चैनल को सर्च रैंक पे कराना है, तो आपको अपने चैनल का कीवर्ड अच्छे तरीके से लिखना पड़ेगा। यहाँ पर आप देखो मेरे वीडियो का मैंने एक स्क्रीनशॉट लगाया हुआ है, यहाँ पर देखो कि मेरी कोई भी वीडियो का जो सबसे पहला जो रैंकिंग कीवर्ड होता है वो मेरा चैनल है, मेरे चैनल का खुद नाम है Active Rahul. तो आपको अपने चैनल का कीवर्ड अच्छे तरीके से लिखना पड़ेगा। तो यहाँ पर देखिए, और अपना चैनल के साथ साथ कीवर्ड लिखने के साथ साथ आपको अपने वीडियो की कैटेगरी का भी कीवर्ड इसमें डालना पड़ेगा। अब जैसे यहाँ पर देखिए इन्होंने अपने चैनल का नाम क्या लिखा है, अभी फिटनेस डेली शॉर्ट लॉन्ग, ठीक है, अभी फिटनेस, फिटनेस अभी, मनोज दे, सौरभ जोशी, शॉर्ट्स लॉन्ग। ये गलत तरीका है, एकदम से गलत तरीका है, कोई मतलब ही नहीं बनता है।
कोई मतलब ही नहीं बनता है। स्टार्टिंग में आपका जब चैनल है नया है तो आपको सोचना चाहिए कि मेरा चैनल रैंक करे, रैंक करे, अपने आप रैंक करे, कोई सर्च करे तो मेरा ही चैनल है, मेरी वीडियो है, कोशिश ये करना चाहिए। तो उसके लिए आपको थोड़ा सा दिमाग लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा मेहनत करना पड़ेगा। तो सबसे पहले चलिए मैं इसको यहाँ पर कट करता हूँ। तो अभी ये चैनल की कैटेगरी क्या है, सबसे पहले आपके अपने चैनल की कैटेगरी देखना पड़ेगा, कौन सी कैटेगरी है, उस कैटेगरी के हिसाब से। जैसे ये चैनल फिटनेस है, आपका चैनल अगर ब्लॉग है तो ब्लॉग से रिलेटेड, टेक है तो टेक से रिलेटेड, कुकिंग से है तो कुकिंग से रिलेटेड, लाइफस्टाइल से है तो लाइफस्टाइल से रिलेटेड, साइंस एंड टेक्नोलॉजी है तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, म्यूजिक है तो म्यूजिक से रिलेटेड, क्राफ्ट है तो क्राफ्ट से रिलेटेड, how to style है तो how to style से रिलेटेड, एजुकेशन है तो एजुकेशन से रिलेटेड, व्हीकल है तो व्हीकल से रिलेटेड, ट्रैवल है तो ट्रैवल से रिलेटेड, बहुत सारे यहाँ पर कैटेगरी है, उसी से रिलेटेड यहाँ पर आपको कीवर्ड लगाना पड़ेगा। तो ठीक है, तो यहाँ पर जैसे देखिए फिटनेस का चैनल, तो सबसे पहले हम लिखेंगे अपने चैनल का नाम अभी, ठीक है, फिटनेस, यहाँ पर मैंने लिख दिया। लिखने के बाद यहाँ पर मैंने इंटर डाला। ये मेरे एक सब्सक्राइबर का चैनल है, उसके ही चैनल को मैं यहाँ पर देख करके बता रहा हूँ आपको, ठीक है। इसके बाद अभी फिटनेस लिख दिया, तो अब आपके अपने चैनल का नाम लिख दिया। अब इसके बाद आपको सेकंड में डालना क्या है कि आपके चैनल की कैटेगरी, तो यहाँ पर आपको डालना है फिटनेस, ठीक है। यहाँ पर फिटनेस मैंने क्लिक कर दिया, जरा हालांकि यहाँ पर चैनल के नाम में फिटनेस है, ये तो सबसे पहले रैंक करेगा। इसके बाद फिटनेस, इसके बाद यहाँ पर डालना है फिर फिटनेस कहाँ से होता है, जिम में जाकर के होता है, जिम में जाकर के लोग बॉडी बनाते हैं। तो यहाँ पर क्या लिखना है, लिखना है जिम वीडियो, ठीक है, जिम वीडियो, क्योंकि जिम वीडियो लोग सर्च करते हैं, जिसको जिम जाना रहता है तो वो लिखते हैं जिम वीडियो, ठीक है। How to workout, workout कैसे करें, इसके बाद यहाँ पर लिखना है वर्कआउट कैसे करें, ठीक है। फिर इसके बाद जिम क्यों लोग करते हैं, फिट रहने के लिए, फिट कैसे रहें, ठीक है, फिट कैसे रहें, ये हो गया, ठीक है। हेल्थ कैसे रहें, हेल्थी कैसे बने, हेल्थ कैसे बनाएं, ठीक है। ये तो लोग जब श्री मतलब सर्च करेंगे कि हेल्थ कैसे बनाएं तो आपकी वीडियो आ जाएगी, लोग देखेंगे कि हाँ हेल्थ बनाने के लिए जिम करना पड़ता है, तो ये सब कीवर्ड है, ठीक है। इसके बाद वर्कआउट, इस तरह से वर्कआउट, इसके बाद में है जिम कैसे करें, ठीक है। इस तरह से आपको कीवर्ड लिखना पड़ेगा, ठीक है। अपने अपने कैटेगरी से रिलेटेड आपको अपनी वीडियो में कीवर्ड लिखना पड़ेगा। इसके बाद में डेली वर्कआउट, ठीक है, वर्कआउट कैसे करें, इस तरह से लिखना पड़ेगा। जो आप सर्च करते हो, अगर एक जिम वाला अपना जिम चैनल बना रहा है तो जिम में वो जो जो सर्च करता है यूट्यूब पर, जो अपने आप को तंदुरुस्त बनाने के लिए जिम के लिए जो जो वीडियो देखता है, वही कीवर्ड वो अपने चैनल पे डाले, चैनल 100% ग्रो होगा। अगर आप ब्लॉग वीडियो देखते हो तो ब्लॉग से रिलेटेड अपने कीवर्ड में कीवर्ड डालो, अपने चैनल के कीवर्ड में डालो, ठीक है। तो इस तरह से हो गए। इसके बाद में आपको यहाँ पर देखिए कितना वर्ड दिया गया है, 500। तो 500 रिलेटेड आपको सोच सोच करके पूरा लिख देना है, ठीक है। उसके बाद अपने चैनल का नाम अच्छे तरीके से यहाँ पर लिखना है। एक बार अलग अलग और एक बार एक साथ, ठीक है, इस तरह से, ठीक है। यहाँ पर देखिए बीच में जो जगह है इसको जगह को थोड़ा सा भर देना है, इस तरह से आपको करना है, ठीक है। यहाँ पर मैंने आपको करके बता दिया है, अभी यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लगेगा। ये देखिए अभी फिटनेस एक बार में, मतलब एक बार आपके चैनल का नाम होना चाहिए, अभी अलग होना चाहिए, फिटनेस अलग होना चाहिए, एक बार एक साथ होना चाहिए, बीच में हाइफन नहीं होना चाहिए, गैप नहीं होना चाहिए। तो इस तरह से आपको अपना कीवर्ड डालना है, अलग अलग कीवर्ड नहीं डालना, आलतू फालतू कीवर्ड नहीं डालना। और हाँ, आपके कैटेगरी में जो सबसे बड़े हैं, जिनका चैनल सबसे अच्छा ग्रो कर रहे हैं, उनका यहाँ पर आपको नाम डालना है। किसी टेक का, किसी दूसरे का यहाँ पर नाम नहीं डालना, उसका आप नाम डाल सकते हो, ठीक है। तो ये रहा, इस तरह से आपको यहाँ पर अपने चैनल का कीवर्ड डालना है। कीवर्ड डालने के बाद यहाँ पर आपको सेव कर देना है। समझ में आया आपको कीवर्ड कैसे लिखना है। इसके बाद में यहाँ पर एक नेक्स्ट ऑप्शन है, सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर चैनल वाले ऑप्शन पे आइए। यहाँ पर देखिए एडवांस सेटिंग है, यहाँ पर आपको कुछ भी नहीं करना है, एडवांस सेटिंग में कुछ भी नहीं छेड़छाड़ करना है। यहाँ पर एक और ऑप्शन है, ये आपको मैं बाद में बताऊंगा कि कैटेगरी वाला कैसे ऑप्शन होता है, वीडियो पर लंबी हो जाएगी। यहाँ पर एक फीचर एलिजिबिलिटी होता है, आप उम्मीद करता हूँ कि आपने अपना फीचर एलिजिबिलिटी कर लिया होगा। यहाँ पर आपको अपना चैनल वेरिफिकेशन करना होता है, चैनल वेरीफाई कर लीजिएगा तीनों में, ठीक है। मोबाइल नंबर वेरीफाई करना होता है और यहाँ पर स्टैंडर्ड फीचर वेरीफाई करना होता है, इनेबल करना होता है। अगर ये आपने नहीं किया हुआ है तो आप नीचे कॉमेंट करो, पूछो, जो कुछ पूछना है मुझसे पूछो, सब बताऊंगा आपको मैं। जो भी चैनल से रिलेटेड अगर आपको टेंशन है, जो भी चैनल से रिलेटेड आपको प्रॉब्लम है, नए यूट्यूबर हो, नहीं कुछ आ रहा है, सब कुछ मुझसे पूछो। मैं बैठा हूं आपको बताने के लिए। मैं किस लिए हूं? मैं एक यूट्यूब गुरु हूं, आपको सिखाने के लिए बैठा हूं। जो चीज सीखना है वो चीज सीखो, लेकिन हाँ आपको रिस्पेक्ट देना पड़ेगा, चाहे मैं हूं चाहे कोई भी हो, हर किसी को सम्मान देना पड़ेगा, तभी आप जिंदगी में अपने आगे बढ़ सकते हो, ठीक है। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करो, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करो। दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।